तो भाई अगर आप चैनल पे एक्टिव हो, मेरे चैनल के रेगुलर सब्सक्राइबर हो, तो आपसे मेरा एक क्वेश्चन है कि क्या रेसलमेनिया के दौरान हमें लाइव वॉच अलोंग करनी चाहिए यही यूट्यूब चैनल पे? वॉच अलोंग मतलब ये नहीं कि मैं आपको शो दिखाऊंगा, वॉच अलोंग मतलब मैं रिएक्ट करूंगा लाइव शो पे, यानी आपको वीडियो वगैरह दिख रही होगी, मेरी प्रॉपर रिएक्शन दिख रहा होगा। एंड मैं अगर ये करूँगा तो मैं अकेले नहीं होऊंगा, कोई ना कोई मेरा फ्रेंड होगा साथ में बैठा हुआ, जिसको शायद आप लोग जानते भी होंगे। तो मैं सोच रहा हूँ करने की, मैं कंफर्म बिल्कुल नहीं हूँ, बिल्कुल भी नहीं, मैंने वेबकैम वगैरह भी नहीं लिया है, लेकिन सिर्फ एक थॉट है मेरे दिमाग में, मेरे फ्रेंड ने सजेस्ट किया था। तो, तो क्या आप लोग चाहते हो कि रेसलमेनिया के दौरान हम लोग लाइव वॉच अलोंग करें, लाइव रिएक्शन वगैरह, because greatest mania है। तो अगर आप लोग यस कॉमेंट करोगे, बहुत सारे लोग कॉमेंट करेंगे, तो शायद हम लोग ये चीज़ करेंगे। जस्ट एक थॉट है, अभी कंफर्म कुछ भी नहीं है, आपके रिस्पॉन्स के ऊपर डिपेंड करता है। अगर होता है, डिसाइड करता हूँ मैं करने की, तो then आगे सोचेंगे कि किस टाइम पर स्टार्ट करेंगे, क्या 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 नहीं होगा, ठीक है। तो अभी के हिसाब से मैं बस सोच रहा हूँ कि मैं और मेरा एक और फ्रेंड हम लोग लाइव रिएक्ट करेंगे, तो आप लोग बता सकते हो यस और नो, ठीक है। उसके बाद मैं आपको आगे देख के बताऊंगा क्या सीन है क्या नहीं। बाकी आगे बढ़ते हैं, हम लोग अपनी अपडेट्स वगैरह को शुरू करते हैं भाई। तो सबसे पहले शुरू करेंगे Lincoln Financial Field के बाहर की एक फोटोग्राफ देखते हुए। तो स्टेज लीक तो अभी तक कोई नई निकल के सामने नहीं आई है, आएगी तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन अभी मैं आपको Lincoln Financial Field के बाहर का एक सीन दिखा देता हूँ। यहाँ पे जायंट मैसिव बैनर्स लटका दिए गए हैं रेसलमेनिया के लिए, Roman Reigns and the Rock versus Cody Rhodes and Seth Rollins के। सबसे बड़ा मैच यही है अगर आप देखोगे प्रॉपर तरीके से तो, because rock है यहाँ पे। तो ऐसे में भाई इनके बड़े बड़े बैनर्स लटका दिए गए हैं Lincoln Financial Field के जस्ट बाहर मेन एंट्रेंस में ही। तो अंदर अभी क्या चल रहा है वो तो नहीं पता, मुझे पता चलेगा, मैं आपको जल्दी से जल्दी बताऊंगा, क्योंकि अब अगली वीडियो कल सुबह ही आएगी। लेकिन अगर आधी रात को पता चलता है तो मैं ट्विटर पे पोस्ट कर दूंगा, तो वहाँ पे भी आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। अभी के हिसाब से लेटेस्ट प्रोसीडिंग ये है। साथ में कुछ रूमर्स का ये कहना था कि भाई बारिश हो रही है, बरसात हो रही है, ये वो, इसलिए कंस्ट्रक्शन रुक गया है। तो मैं ये आपको कंफर्म बता सकता हूँ कि जो कंस्ट्रक्शन है वो रुका नहीं है, कंस्ट्रक्शन स्टिल कंटिन्यूड है। शायद बीच में पॉज वगैरह हुआ होगा, लेकिन अभी वो कंटिन्यूड है, बाकी बीच का नहीं पता। ये बरसात की भी मैं बहुत ज़्यादा सुन रहा हूँ कि बरसात है बरसात है, पता नहीं भाई क्या सीन है बरसात का, लेकिन अभी के हिसाब से कंस्ट्रक्शन चालू ही है। जैसी फुटेज आएगी मेरे पास मैं आपके साथ शेयर करूंगा कल सुबह वीडियो में, एंड नहीं तो ट्विटर पर ही फॉलो कर लेना, उसके भी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। तो भाई क्या Carmella का WWE return होने वाला है? Because Carmella ने कुछ ऐसा ही कहा है एंड फैंस सब स्पेकुलेट भी कर रहे हैं कि जल्दी उनका इन रिंग रिटर्न भी होगा। अभी क्या हुआ मैं आपको Carmella का ट्वीट दिखा देता हूँ। Carmella की तरफ से भाई कुछ ये ट्वीट निकल के सामने आया एंड यहाँ पे कंफर्म करती हैं, क्या कुछ देख लो, लिखती हैं so excited to announce I will be seeing you all in Philly next week for WrestleMania. उसके बाद कुछ और एडवर्टाइज करती हैं, then कहती हैं Saturday W W world 11 A M, and उसके बाद कहती हैं can't wait to see everyone again and remind you that Mela is mummy. उसके बाद मम्मी को वो, वो कट करती हैं, then लिखती हैं मनी, एंड उसके बाद ब्रैकेट में कहती हैं hope you guys didn't forget about me. तो कहती हैं कि काफ़ी एक्साइटेड है अनाउंस करने के लिए कि ये रेसलमेनिया में प्रेजेंट होंगी। अब मैं श्योर नहीं हूँ भाई क्या है ये क्या नहीं, लेकिन हाँ WWE World के लिए मैं श्योर हूँ कि वहाँ पे प्रेजेंट होंगी। बाकी रेसलमेनिया को भी इन्होंने मेंशन करा है तो देखना होगा क्या होता है, अभी के हिसाब से यही कहती हैं। उसके बाद कहते हैं कि वेट इनका जो है काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, अब इससे ज़्यादा वो वेट नहीं कर सकती हैं। वो चाहती हैं अपने फैंस से मिलना, मुलाकात करना, बातचीत करना, इंटरेक्ट करना। अभी के हिसाब से इन्हें डाउट है कि कहीं लोग इन्हें भूल तो नहीं गए, तो ऑब्वियसली भाई भूले वगैरह तो नहीं है। अभी देखना होगा कि इनका इन रिंग रिटर्न कब होता है। प्रेग्नेंट थी Carmella, उसके बाद भी काफ़ी टाइम लिया इन्होंने, शायद बीच में इंजरी भी हो गई थी, फुट इंजरी, तो उसके बाद इन्होंने थोड़ा और टाइम लिया एंड अभी लगता है कि रिकवर कर चुकी हैं, सब कुछ डन हो चुका है। तो अब आपको Carmella शायद इन रिंग एक्शन में भी जल्दी देखने को मिले। अभी के हिसाब से Carmella कंफर्म करती हैं कि वो रेसलमेनिया वगैरह के लिए प्रेजेंट होंगी एंड WWE World में भी प्रेजेंट होने वाली है। तो WWE World में भी काफ़ी बड़ी चीज़ें होंगी भाई, वहाँ पे स्लैमी अवार्ड्स का हमें पता चलेगा। Hulk Hogan भी रूमर्ड है वहाँ के लिए, undertaker वगैरह भी प्रेजेंट होंगे, Carmella भी होंगी। तो एक बड़ा इवेंट है, देखते हैं वहाँ पे क्या कुछ होता है। वो भी टेलीकास्ट होगा यूट्यूब वगैरह पे, तो आप देख सकते हो WWE के चैनल पे बिल्कुल लाइव। अभी के हिसाब से Carmella का ये ट्वीट आया था तो मुझे लगा आपको दिखा देते हैं। अच्छा, मैंने अभी आपको जस्ट बताया कि Hulk Hogan rumoured and just tweet निकल के सामने आया बस दो सेकंड पहले WWE का कि Hulk Hogan अनाउंस हो चुके हैं, Hulk Hogan कंफर्म हो चुके हैं भाई, देख सकते हो कि आप लोग WrestleMania 40 से पहले वाले WWE World event के लिए। तो अभी मैं कह रहा था कि भाई ये रूमर्ड है लेकिन ये कंफर्म हो चुके हैं रेसलमेनिया के लिए। Hulk Hogan is now officially coming at WWE World WrestleMania, जो भी कह लो। तो अभी के हिसाब से देखना होगा कि क्या ये रेसलमेनिया में भी अपीयर होंगे या फिर नहीं, लेकिन अभी के हिसाब से Hulk Hogan जो है भाई वो कंफर्म हो चुके हैं WWE World के लिए। Carmella का मैंने आपको बता ही दिया, तो स्टार स्टडेड है भाई सब कुछ लाइनअप, देखना होगा कि और कौन कौन अनाउंस होता है। अभी के हिसाब से Hulk Hogan कंफर्म हो चुके हैं, तो भाई जो लोग वहाँ पे जा रहे हैं, हमारे यहाँ से तो कौन ही जा रहा है, लेकिन वहाँ पे जो लोग जा रहे हैं <laughs> उनके लिए अच्छी न्यूज़ है कि Hulk Hogan भी कंफर्म हो चुके हैं। हालांकि लोग चाहते नहीं है Hulk Hogan को देखना, बट स्टिल। आगे बढ़ते हैं गैस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है undertaker को लेके। undertaker ने कमेंट करा है कि वो क्यों चाहते थे कि bray wyatt उनकी स्ट्रीक तोड़े। तो पहली तो अपडेट यही होगी कि undertaker चाहते थे कि bray wyatt उनकी स्ट्रीक तोड़े, बाकी वो क्यों चाहते थे वो मैं आपको बताता हूँ। Undertaker believes that the most logical person to break his WrestleMania streak would have been Bray Wyatt. अपने पॉडकास्ट पे, अपने पैट्रियन वगैरह पे, ऐसे कुछ चीज़ों पे undertaker ने रिवील करा है कि उनका जो मनपसंद सुपरस्टार था WWE के अंदर, रेसलर था, वो bray wyatt थे एंड वो चाहते थे कि bray wyatt उनकी स्ट्रीक तोड़े, WrestleMania Streak 21-0 वाली जो कि लेसनर ने तोड़ दी। क्या है रीज़न? Because वो देखते थे bray wyatt के अंदर नेक्स्ट undertaker, जस्ट इतना ही, वो टॉर्च पास करने वाला मोमेंट था और कुछ नहीं। तो undertaker ने ये कहा है, मैं अग्री भी करूंगा किसी ना किसी पॉइंट पे, लेकिन मुझे कोई दिक्कत नहीं है कि ब्रॉक लेसनर ने स्ट्रीक तोड़ी, मुझे अभी भी सही लगता है वो डिसीजन। आप क्या सोचते हो कमेंट करके बताना जरूर से। बात करते हैं गाइस अगली स्टोरी के बारे में जो कि है LA Knight को लेके। तो LA Knight versus AJ Styles का मैच हमें देखने को मिलने वाला है रेसलमेनिया के अंदर, लेकिन LA Knight को लगता है कि शायद उनका मैच शो स्टीलर नहीं होगा। उनसे इंटरव्यू के अंदर सवाल पूछा जाता है कि आप अपने मैच के बारे में क्या सोचते हो, क्या आपका मैच शो स्टील करेगा? LA Knight कहते हैं देखो भाई ऑब्वियसली एक बड़ा मैच है, बहुत बड़ा मैच है, AJ Styles बहुत गजब का बंदा, मैं भी गजब का बंदा हूँ, हम दोनों के दोनों दोनों ही स्टड हैं, तो मैच तो तगड़ा होगा। लेकिन हाँ, मैं ये नहीं क्लेम कर सकता कि हमारा मैच शो स्टील करेगा, because lineup काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और भी बहुत बड़े मैचेस हैं, तो मैं ये तो नहीं कह सकता, हो सकता उससे भी बेटर हो सकता उससे बेकार हो जाए, वो तो वक्त बताएगा, फैंस डिसाइड करेंगे। हम तो बस इतना ही डिलीवर कर सकते हैं कि एटलीस्ट हमारा नाम हिस्ट्री बुक्स में जाए, ये कुछ कहना है LA Knight का। तो अपने मैच को लेकर हाइप्ड हैं, बाकी ये ऐसा क्लेम नहीं करते हैं कि शो स्टील करेगा अपनी, लेकिन अभी के हिसाब से होप्स इनकी भी हाई है। आगे बढ़ लेते हैं गाइस, बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि है भाई Roman Reigns Rock and Paul Heyman को लेके। तो Paul Heyman ने कमेंट करा है रॉक के एल साइन के ऊपर, जो वो स्टार्टिंग में ब्लड लाइन वाला साइन दिखा रहे थे we the ones वाला, तो वहाँ पे वो एल पॉइंट कर दे रहे थे, तो फैंस ने इसको काफ़ी नोटिस करा था एंड इसके ऊपर अब Paul Heyman ने कॉमेंट करा है रिसेंट इंटरव्यू के अंदर एंड ये चीज़ है बिल्कुल बात करने लायक। मैं आपको बता दूं, Paul Heyman को लगता है कि शायद रॉक कुछ ना कुछ चालबाजी कर सकते हैं। कहते हैं यहाँ पे Paul Heyman, I don't know and it's something that certainly my suggestion would be that's a great question to ask the Rock and I'm sure he would be happy to answer it. But it is a conspiracy and just because it's a conspiracy theory doesn't mean there's not a conspiracy behind it. ये मेन लाइन है, मैं आपको समझाऊंगा। उसके बाद कहते हैं so my father always taught me just because you're paranoid doesn't mean the whole world's not against you. So I'm sure there's something to it and my suggestion would be ask the final boss, ask the Rock. तो कहते हैं देखो मुझे नहीं पता कि उस साइन का क्या मतलब है क्या नहीं मतलब है, मैं कहूँगा कि बेस्ट यही है कि आप रॉक से ये क्वेश्चन पूछो, वही बता पाएगा बेटर कि क्या है क्या नहीं। लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि कॉन्स्पिरेसी तो है, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, लेकिन कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है तो इसका मतलब ये नहीं कि उसके पीछे कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं है, यानी कि हो सकता है कि उस थ्योरी के पीछे कुछ ना कुछ सच्चाई हो, हो सकता है एक्चुअली में कोई ना कोई कॉन्स्पिरेसी हो। तो मैं तो यही कहूँगा कि भाई तुम रॉक से पूछो, ये क्वेश्चन बेटर होगा। मैं यही कहना चाहूँगा, यहाँ पे देख लो, so I am sure there something to it, कहते हैं कि कुछ ना कुछ तो रीज़न होगा। तो Paul Heyman कहीं ना कहीं शंका के अंदर हैं। साथ में हमने कुछ फोटोग्राफ्स भी देखी थी कि जो Paul Heyman है वो कंसर्न दिख रहे हैं जब रॉक ने ऐसा वो साइन वगैरह करा था। तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्वर्व है, देखना होगा क्या होता है रेसलमेनिया के अंदर। क्या सोचते हो आप इसके बारे में कमेंट करके बताना। चैनल पर अगर आप नए आए थे तो सब्सक्राइब करना चैनल को, रेसलमेनिया के टाइम ऐसी ही फास्टेस्ट अपडेट्स पाने के लिए फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप चैनल को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।